हेलो तो स्वागत है आप सबका teams for India YouTube channel पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले जो सेकंड odi रहेगा, पहला जो मैच था उसकी प्रेडिक्शन आपने देखी होगी, जो जो चीज़ें मैंने बताई थी कि भाई उमरान मलिक हुआ, चाहे फिर उसके बाद में यहाँ से हार्दिक पांड्या का इतना फेल होना हुआ बैटिंग से, रोहित शर्मा, विराट कोहली, सारी प्रेडिक्शन गजब की गई थी। इस मैच में भी ज़बरदस्त करने वाले प्रेडिक्शन भी और साथ ही साथ एनालिसिस भी, कैसे आपको स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की टीम बनानी है, सब चीज़ें एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो बस वीडियो को पूरा आपको आखिर तक देखना है, तभी पूरी इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी। अदरवाइज़ अगर कहीं से आ, ऐसा हुआ कि आपने स्किप कर दी वीडियो तो फिर दिक्कत हो जाएगी। और हाँ, स्किप ना करने का एक और फ़ायदा बताता हूँ कि आपके लिए जिन्होंने पिछले मैच में आईफोन मिस कर दिया था उनके लिए इस मैच में और भी बड़ी चीज़ें हैं गिव अवे के लिए, ठीक है। कैसे जीत सकते हो सारी चीज़ें आगे डिस्कस करने वाले वीडियो के बीच में कहीं पर बताऊंगा, तो बस ध्यान रखना। उसके अलावा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ अभी तक भी, ठीक है, तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोस है वो बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में। सभी अपडेट्स हुई, टीम्स हुई, गिव अवेज हुए आपके लिए वहाँ पर आते हैं, तो मिस बिल्कुल नहीं करना। बात करते हुए अपने मैच की, देखो 130 रहेगी इस मैच की हेडलाइन। Eden Gardens पर खेला जाएगा, जहां पर रोहित भाई ने इतने रन मारे थे श्रीलंका को कि उनके बॉलर्स को अगले दिन नींद नहीं आई थी। हाँ, ये वही ग्राउंड है जहां पर रोहित शर्मा 264 मारा था, आज वहीं पर मैच होने वाला है वापस से। बाकी 29 मैचेस यहाँ पर odi के खेले जा चुके हैं, जिसमें 18 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, मतलब कि बैटिंग फर्स्ट करना यहाँ पर ज़्यादा बढ़िया रहता है। और इंडिया ने पहले मैच में बैटिंग फर्स्ट की थी, वहाँ से तो जीत ही गए थे, बहुत बड़ा स्कोर बना दिया था। बाकी 257 यहाँ का एवरेज स्कोर है। अब देखो वहाँ तो थी बैटिंग पिच जैसा पहले से पता था, बट यहाँ की जो पिच हमेशा रहती है ना वो थोड़ा बॉलर्स की तरफ ज़्यादा रहती है, यहाँ पर थोड़ा बॉलर्स को मदद ज़्यादा मिलती है, ठीक है। तो ये ज़रूर आप ध्यान में रखना। बाकी बात करते हैं पिछले कुछ मैचेस की। अब यहाँ पर बहुत टाइम से odi मैचेस नहीं खेले गए हैं, काफ़ी टाइम हो चुका है नहीं खेले गए। 21 सितंबर को मैच हुआ था, इंडिया ने 252 बनाए थे, जो कि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के सामने डिफेंड कर दिया था टारगेट को, जिसमें 13 विकेट पेसर्स और 6 विकेट स्पिनर के थे। उसके बाद में थर्टीन ऑफ नवंबर को इंडिया ने 404 बना दिए थे। और ये मैच आपको पता ही है, इसमें ना बॉलर्स की चली और ना दूसरे बैट्समैन की, यहाँ पर सिर्फ रोहित शर्मा की चली थी, जिसमें श्रीलंका ने 251 पर वो ऑल आउट हो गए थे। 12 विकेट पेसर्स के और मात्र 2 विकेट यहाँ से स्पिनर को मिले थे। 22 जनवरी को भी वैसे एक मैच हुआ था बीच में 2017 में ना, इंग्लैंड और इंडिया का, जिसमें इंग्लैंड ने 321 बनाए, इंडिया ने बनाए सिर्फ 316 रन, ठीक है। बाकी 13 विकेट पेसर्स के, 2 विकेट स्पिनर के थे। अब ये 2013 वाला मैच थोड़ा सा अलग हटके हुआ था, क्यों? क्योंकि यहाँ पर 250 पाकिस्तान ने बनाए थे, इंडिया ने 165 और 10 विकेट स्पिनर को और सिर्फ मात्र 9 विकेट पेसर्स को मिले थे। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो अगर श्रीलंका जैसी बैटिंग हुई तो यहाँ पर बनेंगे उनसे सिर्फ 250, बट अगर इंडिया ने बैटिंग चालू की और बढ़िया उनके रन लगने शुरू हुए तो रन तो बन सकते हैं, मतलब 300 से ऊपर भी फिर जाते हुए दिख सकते हैं। तो अगर फर्स्ट बैटिंग इंडिया की आए तो सोच के चलना कि 300 बन सकते हैं, और अगर श्रीलंका की आए तो सोच लेना कि भाई 250 से तो थोड़ा सा आसपास रहेगा, उससे नीचे भी हो सकता है। बात करें प्लेइंग 11 के, रोहित शर्मा शुभमन गिल खेलते हुए दिख जाएंगे, जैसा रोहित शर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता भी दिया था कि ईशान किशन बैठेंगे अभी, शुभमन गिल आएंगे और गिल ने पहले मैच में सत्तर मार दिए, सेकंड मैच में ड्रॉप होने वाले तो अभी है नहीं। बाकी हाँ कंसिस्टेंट भी है अगर आप देखोगे शुभमन गिल को रन बनाते हुए। बाकी रोहित शर्मा तिरासी, इनका वैसा ही रहता है अगेंस्ट श्रीलंका, या तो बढ़िया तरीके से मारो या दस से भी नीचे आउट हो जाओ। बाकी उसके बाद में विराट कोहली लगातार दो सेंचुरी मार चुके हैं अभी odi में, बंदा वापस फॉर्म में आ गया है। उसके बाद में श्रेयस अय्यर है, इन्होंने बनाए थे अट्ठाईस, ये वैसे भी जल्दी आउट इतनी होते नहीं है, अट्ठाईस भी ठीक ठाक से पॉइंट जो दे गए थे। बाकी उसके बाद में के एल राहुल थे, इन्होंने उनतालीस बनाए थे और टी ट्वेंटी से अच्छा तो ये odi में खेल लेता है। उसके बाद में हार्दिक पांड्या है, ये बैटिंग से तो फ्लॉप रहे थे, बट इंडिया की तरफ से ना ओवर में काफ़ी ज़्यादा वैसा रहा था कि काफ़ी कम ओवर जो है दूसरे मेन बॉलर से डलवाए गए थे। हालांकि जो स्पिनर्स थे जैसे अक्षर पटेल हुए और यहाँ से चहल हुए, इन्होंने अपने पूरे बीस ओवर कराए, बट ये जो बाकी के चार बॉलर थे ना, इनके ओवर पूरे ना तो डलवाए गए। वैसे श्रीलंका थोड़ी जल्दी आउट भी हो गई, ठीक है, बट स्टिल पूरे ओवर भाई किसी के नहीं थे, किसी के छः, किसी के सात, किसी के आठ ओवर यहाँ से देखने को मिले थे। और वो आज भी देखने को मिलेंगे कि अक्षर पटेल और युजवेंद्र चहल आपको पूरे ओवर डालते हुए दिखेंगे, जिसमें कि फिर शमी, सिराज, उमरान मलिक मैक्सिमम ओवर डालेंगे, बट इन सबके ओवर में से ऐसा हो सकता है कि एक एक ओवर कट जाए, एक दो ओवर कटे और फिर हार्दिक पांड्या को बॉलिंग दी जाए, ठीक है, वैसा आज भी होता हुआ आपको दिख जाएगा। बाकी हार्दिक पांड्या एक विकेट इन्होंने लिया था, और अगर टीम चेज करती है तो उतना इंपॉर्टेंट ये बनेंगे नहीं, क्योंकि यहाँ तक फिर बैटिंग आने की चांस ना काफ़ी कम हो जाते हैं। बट अगर फर्स्ट बैटिंग हो तो उस केस में हार्दिक पांड्या आई थिंक थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर बन जाते हैं एज अ बैट्समैन। बाकी अक्षर पटेल है, नो रन, विकेटलेस रहे थे, हालांकि हाईएस्ट विकेट टेकर ये अभी के लिए पूरे स्कोर में से अगेंस्ट श्रीलंका विकेट लेने में, और पिछला मैच कुछ ज़्यादा चले नहीं। बात की जाए मलिक की, मलिक अभी तक odi में ज़बरदस्त रहा है, तीन विकेट इन्होंने पिछले मैच में निकाले। और मैं जैसा बोला कि श्रीलंका से क्या है कि इनकी पेस अभी के लिए खेली नहीं जा रही है, बट टी ट्वेंटी खेल लिया, पहला odi खेल लिया, तो अब उतने इफेक्टिव में भी आपको होते हुए ना दिखे, बट स्टिल इंपॉर्टेंट अपने लिए बनने वाले इंडिया के बॉलर सारे। उसके बाद में सिराज है, दो विकेट इन्होंने निकाले थे। बात की जाए भाई शमी की, एक विकेट इनके खाते में यहाँ पर जो आपको देखने को मिला था। बाकी चहल को भी एक विकेट कहीं ना कहीं मिल गया था, विकेटलेस गए थे तो सिर्फ वो थे अक्षर पटेल। तो ये हो जाती है आज के लिए इंडिया की टीम। शुरुआत आपको पता है यहाँ से सिराज और शमी से जो शुरुआत होने वाली है नई बॉल के, उसके बाद में उमरान मलिक हिस्सा ले लेंगे और फिर हमारे स्पिनर्स चालू हो जाएंगे। डेथ बॉलिंग की अगर बात की जाए तो देखो यार, डेथ बॉलिंग ना सिचुएशन के हिसाब से बदलती रहती है, ठीक है, वो वैसे डिपेंड करता है कि किसके ओवर इन्होंने ख़त्म नहीं किए। बाकी तो वैसे बचा कर रखेंगे, उमरान मलिक हुए, सिराज हुए, या आपको डेथ में डालते हुए दिख जाएंगे, बट कभी कभी सिचुएशन के हिसाब से चेंज हो जाता है, तो वो ज़रूर ध्यान रखना। बाकी अब मैं बता देता हूँ, जिन लोगों ने पिछले मैच में आईफोन मिस कर दिया था, निराश नहीं होना तुमको, क्योंकि तुम्हारे लिए इस मैच में है आईपैड, ठीक है, और जिन्होंने कर लिया था ज्वाइन उनके लिए भी आईपैड इस मैच में भी रहने वाला है। एक रुपये की एंट्री फीस के साथ में विन कर सकते हो। तो मैच के हेडलाइन से पहले कमेंट सेक्शन में जाओ, My11Circle डाउनलोड करो और एक रुपये वाला कॉन्टेस्ट है आईपैड का, जाके फटाफट से ज्वाइन कर लो। और उसके साथ ही साथ मेगा कॉन्टेस्ट में आपके लिए महिंद्रा थार भी है, तो गाड़ी आईपैड सब जीतने का मौका है आपके लिए इस मैच में, बट सिर्फ My11Circle पर। और जब आप डिपॉजिट करोगे तब भी आपके लिए एक ऑफर है, क्या है, ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा, बोनस नहीं, ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा, तो ये ज़रूर ध्यान रखना। तो जल्दी से जाओ My11Circle, link description में डाउनलोड करो और लिंक से करोगे और फिर डिपॉजिट करोगे तो ये आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश देखने को मिलेगा, जिसको आप हर जगह यूज़ कर सकते हो। और इसी वजह से, ठीक है, लिंक से ही करना है, इसलिए जल्दी जाओ, कहीं ये बार भी आईपैड मिस ना हो जाए आपसे। बात कर लेते हैं अब श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन की, क्या उनकी प्लेइंग इलेवन रह सकती है। वैसे इनकी तरफ से ना एक प्लेयर का डाउट है मेरे को सिर्फ, वो है तीक्षणा, ठीक है, और वही रहेंगे, वो खेलते या नहीं खेलते, बाकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे नहीं, क्योंकि उनके जगह पर और भी वैसे इनके पास में प्लेयर्स है। बात करें देखो पाथुम निशानका और अविष्का फर्नांडो से पिछले मैच में ओपन कराया गया था, जो कि मेरे को लगा काफ़ी ख़राब, क्योंकि कुशल मेंडिस पाथुम निशानका की ओपनिंग सही है, आई थिंक करानी चाहिए, क्योंकि कुशल मेंडिस जैसे ही नंबर तीन पर आए वैसे ये जीरो पर आउट हो गए। अविष्का फर्नांडो ने कुछ खास किया नहीं, पाथुम निशानका ने बनाए सेवेंटी टू, उसके बाद में असलान का डिसेंट तेईस रन बनाकर गए थे, धनंजय डी सिल्वा ने भाई सैंतालीस रन बनाए, एक विकेट लिया, बट ओवर ये नहीं है कि आठ दस ओवर कराए थे, बहुत कम ओवर कराए थे। बाकी उसके बाद में दशुन शनाका है, इन्होंने खेले एक सौ आठ, ये तो अगेंस्ट इंडिया ना कसम खाकर बैठा है बंदा कि रन बनाने ही बनाने, चाहे बाकी सब हो जाए आउट, बट हाँ एक विकेट भी इन्होंने निकाला था, जैसा हम बोला इसकी मन की मर्जी है, कभी भी बॉलिंग कर लेता है। दशुन शनाका का वैसा है, आप सबकी बॉलिंग प्रेडिक्ट कर सकते हो कौन करेगा कौन नहीं, बट दशुन शनाका के बिल्कुल नहीं। बट हाँ odi है तो बीच में आएंगे भाई बॉलिंग कराने आज के लिए भी। बाकी वानिंदु हसरंगा विकेटलेस गए थे, ये काफ़ी सरप्राइजिंग रहा था इस मैच में। चमिका करुणारत्ने को भी एक विकेट मिल गया था। दुनित वेला लगे हैं वो स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, पिछले मैच में ज़्यादा किस्मत थी नहीं slow left arm orthodox bowler की, चाहे अक्षर पटेल हो चाहे वेला लगे, दोनों ही विकेट लेस गए। उसके बाद में मधुशंका है एक विकेट और कसुन रजीता, आपको बताया था मैंने कि कसुन रजीता भाई टी ट्वेंटी में तो कैसा ही हो, बट odi जब बारी आती है ना तो बंदा बहुत बढ़िया बॉलिंग करता है, और यहाँ पर तीन विकेट कसुन रजीता ने जो है निकाल कर दिखा दिए थे। आज भी अगर आप चाहो तो मधुशंका की जगह पर right arm medium Kasun Rajitha को यहाँ से जो है लेकर आप चल सकते हो। बट मधुशंका का भी आपको ऑप्शन में बता दूं कि आपको पता है left arm pacer against India कभी ना कभी तो ऐसा ज़रूर निकलता है जो वो पूरा टॉप ऑर्डर खा जाता है, तो वैसा हो सकता है। चांसेस बिल्कुल एकदम एक परसेंट रहेंगे उस चीज़ के, बट वो एक परसेंट के ऊपर ग्रैंड लीग में रिस्क ले लेना। मधुशंका को एज अ कैप्टन ट्राई करके और इंडिया का टॉप ऑर्डर पूरा का पूरा ड्रॉप करके, विराट, शुभमन गिल, रोहित शर्मा, इन सबको ड्रॉप करके जब आप कैप्टन बनाओगे मधुशंका को। बट अगर खेल रहे हो बारह तेरह टीम के साथ में, एक ही टीम में ट्राई करना, बाकी सब में अलग जाना है बिल्कुल चले जाना, ठीक है। बाकी सब में चाहे विराट रोहित को कैप्टन करो, बट एक टीम ऐसी ज़रूर बना लेना, क्योंकि ऐसा बहुत बार होते हुए आपने भी देखा होगा कि भाई बीस पच्चीस मैच में से ना एक बार तो ऐसा निकल आता है जिसमें लेफ्ट आर्म पेसर इंडिया का पूरा टॉप ऑर्डर उठा दे। बात करें अपने बेंच प्लेयर की, बेंच में तीक्षण है हमारे पास में, नुआनी तो फर्नांडो है जो कि डेब्यू कर सकते हैं अगर ये खिलाए गए तो, बाकी खिलाने के चांस इधर से सबके कम रहेंगे। उसके बाद में अशन भंडारा है, डिसेंट डिसेंट परफॉर्मर है, बट खेलेंगे किसकी जगह वो इनकी दिक्कत है। उसके बाद में समारा विक्रमा है, आई थिंक इस प्लेयर को मौका ज़रूर मिलना चाहिए। काफ़ी ज़्यादा बढ़िया प्लेयर है, एक्सपीरियंस है, मे बी काफ़ी लोग इसका नाम ही पहली बार सुन रहे हो, बट बहुत पहले ये टी ट्वेंटी हुए, odi हुए खेल चुका है और उनमें परफॉर्म भी कर चुका है। उसके बाद में ड्रॉप हो गए थे, बट अभी वापस से टीम में पिक किया गया है, एक्सपीरियंस प्लेयर है। बाकी उसके बाद में प्रमोद मधुशन है, इनका odi का देखोगे तो उन्होंने एक विकेट लिया है, वेंडर से रहेंगे। हो सकता है कि दुनित वेलालगे की जगह पर इस मैच में वेंडर से को जो है मौका दिया जाए। बाकी लहीरू कुमारा है जो odi में काफ़ी ज़्यादा कंसिस्टेंट है एक एक विकेट के साथ में, बट इनको किसकी जगह खुलाएंगे वो एक दिक्कत है। रीज़न क्या कि मधुशंका एक विकेट पिछले मैच में निकाले गया, रजीता कंसिस्टेंट परफॉर्मर रहा है। odi की बात की जाए तो लहीरू कुमारा के भी खेलने के चांसेस यहाँ से कम ही बनेंगे और इंडिया की तरफ में तो चेंज की उम्मीद वैसे ही नहीं रहेगी। जीत कर आए पिछला मैच, ये वाला मैच जीत जाते हैं, उसके बाद में थर्ड में ज़रूर चेंज होगा, आज के लिए होना मुश्किल है। सूर्य कुमार यादव ड्रॉप किए गए थे और वो भी रहेंगे। ईशान किशन ये 210 बनाए थे इन्होंने, बट स्टिल ये टीम में नहीं आ पाए। उसके बाद में वाशिंगटन सुंदर है एक तीन दो ज़ीरो, तो अक्षर पटेल या सुंदर कोई एक ही खेल सकता है टीम में। उसके बाद में अर्शदीप सिंह है लेफ्ट आर्म पेसर, इनकी जगह भी धीरे धीरे उमरान मलिक ले जा रहे हैं अभी के लिए। odi टीम से तो दो ही मैच खेल पाए अभी तक अर्शदीप। उसके बाद में कुलदीप यादव है एक चार एक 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 दो, तो यहाँ से या तो कुलदीप यादव या फिर चहल, यहाँ भी आपको कोई एक ही खेलता हुआ दिखेगा। उसके बाद में बुमराह है तो इनका मैं नाम हटा देता हूँ, ये नहीं खेलने वाले हैं, ये हो गए सीरीज से रूल्ड आउट। उसके बाद में आते हैं अपने हमारे आज के वेन्यू Stats के ऊपर, आपके हमारे सबके वेन्यू Stats, जिसमें कि सात मैचेस खेले श्रीलंका ने इस ग्राउंड पर, ठीक है, तीन जीते, चार मैच हारे हैं, तो उनका परफॉर्मेंस जो है इससे बुरा रह सकता था, बट ठीक है, अच्छा है कम से कम ईडन पर खेले हुए हैं, एक्सपीरियंस भी है इनके कुछ प्लेयर्स को। तो उसके बाद में बात की जाए अगर इंडिया की, तो भाई उन्होंने खेले हैं बीस मैचेस, बारह जीते हैं और आठ मैचेस अब तक हारे हैं, तो इनका एटलीस्ट विन रेट थोड़ा सा फिफ्टी परसेंट से ऊपर ही है यहाँ पर। अब बात करते हैं रन किसने बनाए, तो एक दो ही प्लेयर निकल कर आते हैं हमेशा से, जिसमें कि एक तो विराट कोहली है, क्योंकि यहाँ के मैचेस ना बहुत ज़्यादा पुराने हैं। आपने देखा होगा जो सबसे एक फोर्थ जो लास्ट चार मैचेस है उसमें भी 2013 तक लिस्ट जारी थी, तो बहुत ज़्यादा पुराने मैचेस है और अभी इंडिया में काफ़ी सारे नए प्लेयर्स हैं विराट रोहित को छोड़कर, तो इसी वजह से विराट छः मैच में 326 रन एवरेज है उनका इस ग्राउंड पर 54, और रोहित शर्मा ने अब तक इस ग्राउंड पर दो ही odi मैच खेले हैं, जिसमें कि उन्होंने एक में बना दिए थे 264 और जो दूसरा मैच था उसमें बनाए थे मात्र सात रन, एवरेज है 135 का। उसके बाद में हार्दिक पांड्या आते हैं, एक मैच में बनाए थे भाई 56 और दूसरे मैच में इन्होंने बनाए थे 20 रन, कुल मिलाकर दो मैच में 76 रन है और एवरेज है इनका 38 का, ठीक है। ये तो है हमारे वेन्यू के परफॉर्मर तीन। उसके बाद में बात करूँ अगर बॉलिंग सेक्शन की, तो उसमें हार्दिक पांड्या ने वो जो दो मैचेस खेले उसमें पांच विकेट भी निकाल रखे हैं। कुलदीप यादव की बात की जाए, उन्होंने एक मैच पे तीन विकेट निकाला हुआ है, बाकी सबने किसी ने एक मैच खेला है, किसी ने खेला ही नहीं है, ठीक है। तो ये आ जाते हैं आज के लिए वेन्यू, जिसमें सिर्फ मैं बोलूँगा कि थोड़ा सा बस आप एक ये लॉजिक लगा सकते हो कि इंडिया अगर पहले बैटिंग करे तो कहीं ना कहीं वो तीन सौ वाला स्कोर हो सकता है, ठीक है। बात करें अभी अपने हेड टू हेड सेक्शन की, तो उसमें 163 मैचेस, 94 जीते इंडिया ने, 57 जीते श्रीलंका ने। इस ग्राउंड पर एक श्रीलंका जीत चुकी है और तीन जीती हुई है इंडिया।
हेड टू हेड के अगर रन्स की बात करें तो भाई यही दोनों है और इन्हीं दोनों ने पिछले मैच में बढ़िया तरीके से परफॉर्मेंस भी दिया था। विराट कोहली 61 का एवरेज उनका अगेंस्ट श्रीलंका, और फिर आते हैं रोहित शर्मा जिनका एवरेज है 47 का अगेंस्ट श्रीलंका। और आपको पता है कि रोहित शर्मा का परफॉर्मेंस वैसा है कि मारो या आउट हो जाओ। विकेट्स की बात की जाए, Axar Patel highest wicket taker है अभी पूरे स्कोर में से अगेंस्ट श्रीलंका 10 मैच में 17 विकेट, और उसके बाद में चहल है 9 मैच में 17, बट दोनों को ही मिलाकर पिछले मैच में 20 ओवर में मात्र एक विकेट मिला था। देन बात करते हैं अपने सबसे बढ़िया जो सेक्शन मेरे को लगता है ना इनिंग वाइज, कि इनिंग वाइज कैसा कौन कैसा करता है। रोहित शर्मा आपने देखा है भाई, रोहित शर्मा ना रन बनाओ तो एकदम बढ़िया तरीके से बनाओ या फिर फ्लॉप हो जाओ। और रोहित शर्मा का ऐसा है कि सेकंड बैटिंग करते वक्त तो फिर भी दो बार फ्लॉप हुआ है, फर्स्ट बैटिंग में सिर्फ एक बार हुआ है, बाकी टाइम सेंचुरी मारी है, डबल सेंचुरी मारी है। और अगर हेड टू हेड की बात की जाए तो फर्स्ट बैटिंग करते वक्त इसी वेन्यू पर 264 इन्होंने बनाए हुए हैं। उसके बाद में विराट कोहली है, विराट कोहली भी ना फर्स्ट बैटिंग करते वक्त सेंचुरी लगाई है। वैसे तो सेकंड बैटिंग में भी इन्होंने अच्छा किया है अगर देखा जाए तो, बट दो बार सेकंड बैटिंग करते हुए मतलब चेज करते हुए ही तीन बार तीन पर और चार रन पर आउट हुए हैं। बट भाई छः सात इनिंग्स में से ऑलमोस्ट सात इनिंग में से दो सेंचुरी नहीं सॉरी तीन सेंचुरी और एक बार थर्टी फोर एक बार एटी टू, तो हेड टू हेड में ज़बरदस्त है, सिक्सटी वन का एवरेज इसीलिए। और अगर हम बात करें वेन्यू पर तो यहाँ पर भी ना सिर्फ दो मैच में फ्लॉप है, बाकी सब में एक बार सेंचुरी मार चुके हैं चेज करते वक्त और दो बार फर्स्ट बैटिंग करते वक्त 92 और 66 है और 55 का भी स्कोर है उनका इस वेन्यू पर, ठीक है। तो इसी वजह से विराट कोहली आज के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है कैप्टन बनाने के लिए। अभी तो बंदा फॉर्म में भी आ चुका है तो कोई डाउट रहना नहीं चाहिए, तो रिस्क लेने को मैं बोलूँगा नहीं विराट के ऊपर आज के लिए। उसके बाद में अक्षर पटेल है, हेड टू हेड में सिर्फ लास्ट मैच विकेट लेस गए हैं, अदरवाइज आज से पहले इन्होंने जब भी श्रीलंका के अगेंस्ट में बॉलिंग की थी एक ना एक विकेट तो ज़रूर निकाला ही निकाला है। उसके बाद में अगर वेन्यू देखें तो किसी भी प्लेयर का है नहीं। हार्दिक पांड्या जिनका इस ग्राउंड पर जो है वेन्यू पर रिकॉर्ड जरूर है, दो ही मैचेस है बट जो मैंने आपको बताया जहाँ इन्होंने छप्पन और छिहत्तर रन बना, छप्पन और छब्बीस रन बना रखे थे, सॉरी बीस, ठीक है। और अगर हेड टू हेड में देखोगे तो बैटिंग से तो हेड टू हेड में कभी कुछ नहीं किया है हार्दिक पांड्या ने, रन बहुत कम है, बहुत ज़्यादा कम है। बट अगर आप बॉलिंग से देखोगे ना तो इन्होंने एक एक विकेट अगेंस्ट श्रीलंका जो है निकाला ज़रूर है। तो ये एक बॉलिंग से इंपॉर्टेंट ज़रूर हो सकता है कि अगर छः सात ओवर भी हार्दिक पांड्या ने कराए तो हाँ एक विकेट निकाल के जा सकते हैं और वो किसी भी इनिंग में हो सकती है इनकी, ठीक है। फर्स्ट बॉलिंग सेकंड बॉलिंग सब में लेते हैं। बाकी उसके बाद में चहल की बात की जाए तो चहल भी बहुत कम विकेट लेस रहे हैं अगर श्रीलंका के अगेंस्ट में बात की जाए तो। नौ मैच में भाई सत्रह विकेट थे चहल के और दो तीन विकेट भी कभी कभार इन्होंने ज़रूर निकाले। फर्स्ट बैट फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे फिर सेकंड बॉलिंग हो, सब में रहता है इनके हाथ विकेट। बट आज के लिए ना थोड़ा बहुत जो दिक्कत हो सकती है वो क्या कि अगर सेकंड बॉलिंग आती है तो अक्षर पटेल और चहल को बॉल ग्रिप करने में थोड़ी मुश्किल हो सकती है, ज़्यादा नहीं बहुत थोड़ी, क्योंकि मैच यहाँ जल्दी स्टार्ट हो जाता है तो टी ट्वेंटी वाली दिक्कत तो नहीं आएगी कि बॉल एकदम साबुन के टिकिया बन गई हो।
बट हाँ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो इनको आने वाली है। चाहे फिर वो हसरंगा हुए, चाहे फिर वो यहाँ से अक्षर पटेल एंड चहल हुए, ठीक है। अब अगर श्रीलंका की कुछ प्लेयर्स की बात करें जो कि हेड टू हेड सेक्शन में रहते हैं, तो उसमें एक तो शनाका है। शनाका odi में इतना नहीं चले अगेंस्ट इंडिया 108 और उनतालीस, दो बार फ्लॉप भी हुए हैं, बट अभी ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहा है और अगेंस्ट इंडिया तो बहुत ज़्यादा ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहा है। टी ट्वेंटी odi सब में लेना इंपॉर्टेंट वापस से आपके लिए रहेगा। उसके बाद में वानिंदु हसरंगा की बात की जाए, ये हेड टू हेड में अगर आप देखोगे तो चार बार विकेट लेस जा चुके हैं। स्पेशली सेकंड बॉलिंग करते वक्त तो दो बार विकेट लेस गए हैं, फर्स्ट बॉलिंग करते वक्त भी दो बार है और दो बार इन्होंने विकेट निकाले, तीन विकेट और एक विकेट अगेंस्ट इंडिया। उसके बाद में धनंजय डी सिल्वा है और बहुत बड़ा स्कोर तो नहीं है धनंजय डी सिल्वा का, 29, 32, 47 का है। बाकी आज भी ठीक ठाक सा कर सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों से। आ, मतलब बहुत ज़्यादा पॉइंट तो आपको नहीं देंगे, बट हाँ टीम में रखने लायक पॉइंट तो दे सकते हैं, तो रख सकते हो अगर रखना है। टीम में मैनेज कर पाते हो तो ज़रूर रख लेना, एज एन ऑलराउंडर आपके लिए इंपॉर्टेंट ही बनेगा। उसके बाद में कुशल मेंडिस है। कुशल मेंडिस की अगर आप पहली दो इनिंग जब इन्होंने शुरुआत में इंडिया के अगेंस्ट में खेला था 89 और 36 बनाए थे, बट उसके बाद में पांच बार ये अगेंस्ट इंडिया खेल चुके हैं odi में और पांचों बार लगातार फ्लॉप रहे हैं। और यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग हो चाहे सेकंड बैटिंग हो सब में फ्लॉप रहे हैं और भाई पाँच से ऊपर तो रन ही नहीं है। दो बार एक बनाए, एक बार तीन, एक बार पिछले मैच में तो जीरो पर ही आउट हो गए। उसके बाद में चमिका करुणारत्ने हैं जो दो बार विकेट लेस गए हैं सेकंड बॉलिंग करते वक्त और दो बार एक एक विकेट लिया है फर्स्ट बॉलिंग कराते वक्त चमिका करुणारत्ने ने, ठीक है। तो अगर फर्स्ट बॉलिंग करे तो रख लेना, सेकंड करे तो इग्नोर कर सकते हो करुणारत्ने को। तो ये हो जाते हैं आज के लिए हमारे सारे जो हेड टू हेड और इनिंग वाइज थे। अब आपको पता है दो चीज़ें पता चलेगी कि भाई फर्स्ट बैटिंग और सेकंड बैटिंग में क्या किया है प्लेयर्स ने, और साथ ही साथ इनकी हेड टू हेड और यहाँ पर ना वेन्यू में रिसेंट फॉर्म क्या चल रही है। तो दोनों चीज़ें एक ही उसमें क्लियर हो जाती है। और जिसको भी स्क्रीनशॉट लेना वो ले लेना, ठीक है। बाद में मेरे को बोलो कमेंट सेक्शन में ही तो आप लोग, ठीक है। अभी चलते हैं आगे क्या रहेगी हमारी टीम। और टीम आपको पता है कि My11Circle की, और जो लोग भूल गए वापस से बता दूं कि आईपैड का एक रुपये में जीत सकते हो, आईपैड का गिव अवे समझ लो, एक रुपये की एंट्री फीस है सिर्फ, तो एक रुपये में आईपैड जीत सकते हो। साथ ही साथ मैं कॉन्टेस्ट में था रहे और डिपॉजिट करोगे नीचे दिए गए लिंक से My11Circle डाउनलोड करने के बाद में तो ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश भी है आपके लिए। तो सारी चीज़ें बस बिल्कुल मत करो, बड़े मैच में बड़ी चीज़ें आपके लिए हमेशा। बात करें देखो टीम की, कुशल मेंडिस मैंने रखा है, शुभमन गिल, विराट कोहली, रोहित शर्मा। अब मैंने टॉप थ्री ले लिया तो फिर यहाँ से के एल राहुल वैसे ही बहुत नीचे आता है, ठीक है, तो इसी वजह से मैंने कुशल मेंडिस लिया है, फिर के एल राहुल को नहीं रखा है। उसका वानिंदु हसरंगा, दसुन शनाका, धनंजय डी सिल्वा और कसुन रजीता है। अब अगर आप यहाँ पर चाहो ना तो एक चेंज आप कर सकते हो कि आप धनंजय डी सिल्वा की जगह पर हार्दिक पांड्या को आप यहाँ से लेके चल सकते हो, जिनको मैंने मिस किया हुआ है, ठीक है। हो सकता है फाइनल टीम में हम उनको ले भी ले। बात की जाए बॉलिंग सेक्शन की, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी और उसके बाद में हमारे पास में है उमरान मलिक। अब बॉलिंग सेक्शन तो मैं बोलूँगा पूरा रिस्क लेने के लिए ये आपके पास, आप जिसको भी कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो, कैप्टन के लिए विराट कोहली सबसे सेफ है, थोड़ा रिस्क ज़्यादा लेना हो तो रोहित शर्मा को ट्राई कर लेना। एंड वाइस कैप्टन के लिए या तो सिराज आई थिंक बेटर होंगे आज इस मैच में, और या फिर आपके पास में जो लास्ट मैच के बदौलत काफ़ी लोग बनाने भी वाले हैं वो हो सकते हैं वाइस कैप्टन उमरान मलिक। तो ये हो जाती है आज के लिए टीम एंड सारी चीज़ें। बाकी आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर लो, एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे आने वाली वीडियोस बिल्कुल मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द। और गिव अवे का क्वेश्चन मैं वापस भूल गया, तो वो आपके लिए रहने वाला है कि इंडिया के विराट कोहली साथ में रोहित शर्मा दोनों के टोटल मिलाकर आज के लिए कितने रन होंगे, तो जल्दी से बता दो मेरे कमेंट सेक्शन में। विनर्स इंस्टाग्राम पर आएंगे, at the rate teams for in Instagram का यूजर नेम है। बाकी ऑल द बेस्ट, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।